हेलो फ्रेंड्स, मैं सुरेश कुमार तिवारी आपके अपने YouTube channel let's study पर स्वागत करता हूं। हम लोग कल फंक्शन में वन वन की बात कर रहे थे कि कैसे मैप को वन वन दिखाया जाए। तो कल मैंने आपको दो तरीके बता दिए थे कि अगर डोमेन में एक्स वाई के इक्वल नहीं है तो एफ एक्स एफ वाई के इक्वल नहीं होगा, और अगर एफ एक्स एफ वाई के इक्वल है तो एक्स वाई के इक्वल होगा, जिसको अल्जेब्राइक मेथड कहते हैं वन वन का। कल मैं इस पर डिस्कस किया था और एक मैंने बेहतरीन क्वेश्चन लेके बताया था कि मैप वो वन वन है कि नहीं। मैंने चार ऑप्शन रखे थे, पूछा था कि इस चारों मैप में ऐसी कौन सी मैप है जो वन वन होगा। तो मैंने आपको बताया था कि अगर जो फंक्शन डिफाइंड होता है, अगर डोमेन पॉजिटिव निगेटिव को रखता है और एक्स का इवन पावर अगर चल रहा है तो पक्का वन मैप वन वन नहीं होगा, अदरवाइज मैप क्या होगा, वन वन होता है। आज मैं बात करने वाला हूं ग्राफिकल मेथड की, जो कि पिछले वीडियो में केवल मैंने एक क्वेश्चन में बंद कर दिया था। तो आज मैं ग्राफिकल मेथड को कंप्लीट करूंगा। ग्राफिकल मेथड के साथ साथ मैं एक मेथड और डिस्कस करूंगा जो कि कैलकुलस मेथड होगा। ये चीजें आपको बहुत कम मिलेंगी, लेकिन मैं आपको यहाँ समझाऊंगा कि देखो कैसे आप मैप को वन वन दिखा सकते हो। तो आज स्टार्ट करते हैं, वन वन मैप ही दिखाना है। काइंड्स ऑफ मैप चल रहा था जिसमें वन वन मैप की बात कर रहे थे, वन वन फंक्शन की बात कर रहे थे, उसमें अल्जेब्राइक मेथड मैंने कर दिया था, इस पर क्वेश्चन मैंने करा रखा है। आज मैं बात करता हूं ग्राफिकल मेथड की, और ग्राफिकल मेथड से कैसे मैप को वन वन दिखाएगा इसकी बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो आज का graphical method. Graphical method graphical method बहुत ही सिंपल सी चीज है, कुछ करना नहीं है। अगर मान लो कोई कर्व है, मान लो कोई भी, जैसे भाई कोई फंक्शन दिया रहेगा तो फंक्शन क्या है, कर्व ही है। आप क्या करो, एक पैरेलल लाइन ड्रा करो। आप क्या करो, एक पैरेलल लाइन ड्रा करो एक्स एक्सिस के। ये नहीं कि पैरेलल लाइन वाई एक्सिस करना है, ऐसा कुछ नहीं है। पैरेलल लाइन ड्रा करना है एक्स एक्सिस के। अगर आपने लाइन ड्रा किया पैरेलल टू एक्स एक्सिस, और अगर दिए गए कर्व को एक पॉइंट पे कुल काटा, आपने जो लाइन खींचा है पैरेलल, एवरी पैरेलल लाइन, इन्हें केवल एक ही खींचना है, एक तो खींच दिए, कट कर दिए एक पॉइंट पे, दूसरे जगह खींच के देखो कहीं दो जगह ना कट कर दी, तो every parallel line every parallel line to x axis curve the curve at one point. जितने भी पैरेलल लाइंस है एक्स एक्सिस के, अगर वो कर्व को केवल एक ही पॉइंट पे कट कर रहा है तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपका जो मैप होगा वो वन वन होगा। अदरवाइज अगर वो एक से अधिक पॉइंट्स पे कट करती है तो जो आपका मैप होगा वो वन वन नहीं होगा, वह मैनी वन हो जाएगा। तो क्या कहता है ग्राफिकल मेथड, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं।
Draw the curve y equal to f x. सबसे पहले पहला लाइन क्या करेंगे, draw the curve y equal to f x. सबसे पहले कर्व को ड्रा करेंगे जो क्या है, y equal to f x है। क्लियर है। सेकेंड, अब यहीं से स्टार्ट होगा। सेकेंड ही मेन फैक्ट है वन वन दिखाने का, ग्राफिकल मेथड है, लेकिन ग्राफिकल मेथड में एक चीज ध्यान रखिएगा, आपको कर्व का ग्राफ पता होना चाहिए। आपको मैं एक बुक सजेस्ट करता हूं, आप उस बुक को ले लीजिए। उस बुक का नाम है play with graph. Play with graph एक बुक का नाम है, अरिहंत पब्लिकेशन की आती है। प्ले विद ग्राफ, ये देख लीजिए, अरिहंत पब्लिकेशन की आती, बहुत ही अच्छी बुक है। इस बुक में आपको ग्राफ के बारे में बताया गया है, ग्राफ के साथ कैसे खेला जाए। इस बुक को आप कम से कम परचेज करके एक बार जरूर देखें, बहुत ही अच्छी बुक है प्ले विद ग्राफ। इस ग्राफ इसको जरूर पढ़ें, ये बुक बहुत अच्छी है। ऐसा कोई नहीं है कि मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन है, ये अच्छी बुक है इसलिए मैं बोल रहा हूँ, मैं खुद पढ़ा हुआ हूँ, तो आप इसको देख सकते हैं। अरिहंत पब्लिकेशन की होती है। <coughs> मैं वन वन की बात कर रहा हूं, तो पहला क्या था, ग्राफिकल मेथड की मैं बात कर रहा हूं, डिलीट हो गया हमसे। <coughs> Draw the curve y equal to f x. Second, पहले y equal to f x के कर्व को ड्रा कर लो, उसके बाद क्या करना है आपको, if every line parallel to x axis cuts the curve exactly at one point. If every if every line parallel to x axis cuts the curve exactly exactly at one point, then the curve, then the function is one one. और अगर एक से अधिक पॉइंट पे काटे तो वह वन वन नहीं होगा, और अगर एक से अधिक पॉइंट्स पे काटे तो वह वन वन नहीं होगा। तो इसके लिए आपको ग्राफ आना चाहिए ग्राफिकल मेथड के लिए। Draw the curve y equal to f x. If every line parallel to x axis cuts the curve exactly one point, तो कर्व जो तो फंक्शन हमारा क्या होगा, वन वन होगा। अदरवाइज वह फंक्शन मैनी वन होगा। अदरवाइज फंक्शन जो होगा क्या होगा, otherwise function is many one. Otherwise function जो होगा क्या होगा, मैनी वन होगा। क्लियर है मेरी बात?
चलिए क्वेश्चन समझते हैं, एक क्वेश्चन उठाते हैं, देखते हैं क्या कहता है। समझा दे आपको इस क्वेश्चन को। Which are the following function is one one. Question आपका है which of the following function is one one. इसमें से ऐसा कौन सा फंक्शन है जो कि क्या है, वन वन है। Which of the following function is one one, इसमें से ऐसा कौन सा फंक्शन है जो कि वन वन है। क्लियर है। ऑप्शन नंबर ए आपका है, ऑप्शन नंबर ए आपका है f from R to R given by, f from R to R given by f x equal to mod x minus one for every x belongs to R. Option number B आपका है g from minus pi by two से pi by two belongs to R given by g from minus pi by two से pi by two given by minus pi by two से पाई बाई टू are होगा, फिर आर मैंने लिखा नहीं, सॉरी, यहां आर भी होगा, to R given by f x equal to mod sine x for every x belongs to minus pi by two से पाई बाई टू। क्या ये मैप वन वन होगी? ए वन वन होगा, बी वन वन होगा, बता सकते हैं तो बताए तब तक आप। एच फ्रॉम जो है, एच जो मैप है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू है आर तक given by f x equal to sine x for every x belongs to minus pi by two से पाई बाई टू। और ऑप्शन नंबर डी आपका इस क्वेश्चन का जो आंसर है वह phi from R to R given by phi from R to R given by phi x equal to x square minus four for every x belongs to R। बताना है इसमें से कौन सी मैप वन वन है, बताना है इसमें से कौन सी मैप वन वन है। क्लियर है मेरी बात? हम लोग बताना है कि इसमें से कौन सी मैप हमारी वन वन है। ठीक है। Which of the following function is one one? पहला है f x equal to mod x minus one, दूसरा है f x equal to mod sine x, तीसरा है f x equal to sine x है, और चौथा है f x equal to phi x equal to x square minus four है। मेरा ये कहना है हम इसको ग्राफिकल मेथड से करने जा रहे हैं। सबका ग्राफ हमको पता होना चाहिए कि ग्राफ अगर नहीं पता है तो ग्राफिकल मेथड लगाएं कैसे। ग्राफिकल मेथड तभी लगा सकते हैं जब ग्राफ हमको पता हो। तो मैंने अभी आपको एक बुक सजेस्ट किया है, प्लीज आपको अगर अच्छा जानना है, नॉलेज अच्छी रखनी है मैथमेटिक्स में, तो आप प्ले विद ग्राफ को जरूर पढ़ जाएं, जो कि अरिहंत पब्लिकेशन की बुक आती है, उसको देखें। पहला है, खुद सोचो एफ एक्स इक्वल टू अगर मॉड एक्स होता तो फिगर कैसे होता? कहते सर ऐसे होता, ये ओरिजिन होता, यही होता। अब क्या है, मॉड एक्स माइनस वन है। अब क्या है, मॉड एक्स माइनस वन है, इसका मतलब इसका जो फिगर होगा पहले वाले का, जो फर्स्ट हमारा है उसका जो फिगर होगा f x equal to mod x minus one है, तो मॉड एक्स माइनस वन अगर है तो वन पे चले जाओ, ये वन पे चले जाओ, वन से इस प्रकार से लाइन ड्रा कर देना। ये क्या है, ये f x equal to mod x minus one का फिगर है। यह f x equal to mod x minus one का फिगर है। क्लियर है मेरी बात? क्लियर है मेरी बात? ये f x equal to mod x minus one का फिगर है। दूसरा है f x equal to mod sine x, दूसरा है आपका f x equal to mod sine x. Clear है मेरी बात? मॉड साइन एक्स को करना है, बी आपका है f x equal to mod sine x. X कहाँ है आपका, यहाँ डोमेन लिखा हुआ है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू है। खुद सोचो, ये पाई बाई टू जीरो हो गया, ये minus pi by two zero हो गया। क्लियर मेरी बात? सोचो, खुद सोचो, अगर साइन एक्स होता, अगर साइन एक्स होता तो साइन पाई बाई टू क्या होता, वन होता। क्लियर है? माने यहां पे तो फिगर ऐसे बनेगा, वन की तरफ जाएगा, और माइनस पाई बाई टू क्या होता, माइनस वन होता तो नीचे आता, लेकिन यहाँ मॉड साइन एक्स है तो वन ही होगा, और वन ही होगा तो फिगर यही जाएगा, वन ही होगा तो फिगर यही जाएगा। जस्ट मिनट, थोड़ी सी कुछ प्रॉब्लम दिख रही है।
ये ऐसे हो गया और ये ऐसे हो गया। क्लियर है मेरी बात? क्लियर है मेरी बात? और यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ये जो पॉइंट होगा, ये जो पॉइंट होगा पाई बाई टू वन होगा, और ये भी पॉइंट क्या होगा, minus pi by two one होगा, और ये पाई बाई टू वन होगा। क्लियर है मेरी बात? दो फिगर हमारे क्लियर कर दिया है। तीसरा हमारा है एच जो है वो है क्या है, f x equal to sine x है। साइन एक्स का ग्राफ आपको पता होगा, फिर भी मैं बता दे रहा हूं, लेकिन रेंज ध्यान रखना। डोमेन मेरा क्या है, डोमेन मेरा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू है। हम माइनस पाई बाई टू के लेफ्ट नहीं जाएंगे, पाई बाई टू से राइट नहीं जाएंगे, हम केवल माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू की बात करेंगे, ठीक है। तीसरा फिगर आपका जो होगा यही होगा। तीसरा फिगर आपका जो होगा कुछ यूं होना चाहिए इस तरीके से। मैक्सिमम हाइट होगी पाई बाई टू पे वन होता है, पाई बाई टू पे यहाँ जीरो हो गया, ये हाइट कितनी होगी, वन होगी, तो यहाँ क्या होगा, माइनस पाई बाई टू होगा, चलो ये हाइट कितनी होगी, वन ही होती है ना। क्लियर मेरी बात? ये हो गया f x equal to sine x हो गया, ये f x equal to sine x हो गया। और चौथा मेरा है, जो चौथा मेरा है आपका डी वाले का ग्राफ जो होगा y equal to क्या है, five x equal to x square minus four है। खुद सोचो अगर y equal to x square होता तो फिगर ये होता, फिगर ये होता, और y square equal to होता तो ये होता, एक्स स्क्वायर वाई, यही तो है फिगर। लेकिन क्या है ये एक्स स्क्वायर माइनस फोर है, ये क्या है एक्स स्क्वायर माइनस फोर है, तो ओरिजिन से नीचे जाए कहां पे, फोर पे, तो इसका जो फिगर होगा वो ये होगा, और ये क्या होगा, माइनस जीरो माइनस फोर होगा। ये पॉइंट क्या होगा, जीरो माइनस फोर होगा। क्लियर है? ये कौन सा ग्राफ है, ये five x equal to x square minus four है। थर्ड वाला जो है h है, तो एच एक्स इक्वल टू होगा, सेकेंड वाला आपका g है, सेकेंड वाला आपका g है, डी लिख दिए। मैंने चारों ग्राफ आपके सामने रख दिए हैं, मैंने चारों ग्राफ आपके सामने रख दिए हैं, आपको दिख रहा होगा अच्छे से कि चारों ग्राफ क्या है। अब मैंने क्या बोला, अगर मैप वन वन होगा तो every line parallel to x axis, अगर मैप वन वन होगा तो every line parallel to x axis, चाहे जो भी लाइन में पैरेलल टू एक्स एक्सिस करूं वह कर्व को केवल और केवल एक ही पॉइंट पे कट करेगी, एक से अधिक पॉइंट पे कट नहीं करेगी। क्लियर है मेरी बात? तो अगर मैं <clears throat> पहले कर्व में मैं लाइन ड्रा करूं पैरेलल टू एक्स एक्सिस, मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर दे रहा हूं जिससे आपको क्लियर हो जाए। मैंने लाइन ड्रा किया पैरेलल टू एक्स एक्सिस, ये दिए गए कर्व को कितने पॉइंट्स पे काटा? बोलोगे सर ये तो दो पॉइंट्स पे काट दिया। कितने पॉइंट्स पे कट किया? कहोगे दो पॉइंट्स पे, इसका मतलब ये वन वन नहीं हो सकता, ये क्या हुआ? मैनी वन हुआ, पहला वाला मैनी वन हुआ, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर नहीं हो सकता है। क्लियर है मेरी बात? उम्मीद करते हैं आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। मैंने parallel to x axis line draw की जो कि दिए गए कर्व को दो पॉइंट्स पे कट किया। अगर मैप वन वन होता, अगर फंक्शन वन वन होता तो एग्जैक्टली केवल वन पॉइंट्स पे कट करता, और यहाँ पे दो पॉइंट्स पे कट कर दिया, इसलिए मैप वन वन नहीं होगा, क्या होगा? मैनी वन होगा। इसलिए इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए गलत आंसर होगा। क्लियर है मेरी बात? ऑप्शन नंबर टू की बात करते हैं। F x equal to mod sine x, graph आपके सामने है। पैरेलल टू एक्स एक्सिस में लाइन ड्रा किया, पैरेलल टू एक्स एक्सिस में लाइन ड्रा किया, लाइन ने कर्व को कितने भाग में, कितने पॉइंट्स पे काटा? सर दो पॉइंट पे काट दिया। ओहो, दो पॉइंट पे काट दिया, दो पॉइंट पे काट दिया भैया, तो ये भी वन वन नहीं होगा, क्या होगा? मैनी वन होगा। माने इस क्वेश्चन का आंसर बी भी नहीं होगा, इस क्वेश्चन का आंसर बी भी नहीं होगा। क्लियर है मेरी बात? चलते हैं ऑप्शन नंबर डी की तरफ, बाद में आएंगे सी की तरफ। पहले ऑप्शन डी की तरफ चलते हैं, फिर बाद में आएंगे ऑप्शन सी की तरफ। क्लियर मेरी बात? ऑप्शन नंबर डी की तरफ अगर चले तो मैं कोई भी लाइन पैरेलल टू एक्सिस खींचो, पर्टिकुलर एक ही लाइन नहीं खींचनी है, कोई भी लाइन पैरेलल टू एक्सिस खींचिए, अगर वो दिए गए कर्व को दो पॉइंट्स पे काटती है, हो सकता है कहीं एक ही पॉइंट पे काटे, लेकिन जाके देखो क्या हर जगह एक ही पॉइंट पे काटा है। अगर हर जगह एक ही पॉइंट पे नहीं काट रहा है तब तो वाह वाह। अगर जैसे आपने लाइन ड्रा किया पैरेलल टू एक्स एक्सिस, एक जगह एक पॉइंट काटा, दूसरे जगह जाके देखो क्या वहां काटा ही नहीं काटा। अगर हर जगह आपने लाइन पैरेलल टू एक्सिस खींचा, अगर हर जगह वो एक ही पॉइंट पे काट रहा है तब तो मैप वन वन होगा। अदरवाइज एक जगह एक पॉइंट पे काट दिया, थोड़ा नीचे लाइन ड्रा की पैरेलल टू एक्सिस, दो जगह काट दिया, तब तो खत्म, मामला खत्म, साफ, वन वन नहीं होगा। वन वन अगर होगा तो हर पॉइंट, हर जगह लाइन कहीं भी पैरेलल टू एक्स एक्सिस खींचे वो हर जगह कर्व को एक ही पॉइंट में काटेगा, एक से अधिक पॉइंट पे नहीं काटेगा। ऑप्शन नंबर डी में मैंने लाइन ड्रा किया पैरेलल टू एक्स एक्सिस, यह देख रहे हैं इसके साथ दो क्या किया, कट किया है, यहां भी कट किया, यहां भी कट किया। मैप वन वन नहीं हो सकती है, मैप क्या होगी, मैनी वन होगा, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर डी भी नहीं होगा। जब आंसर ए नहीं है, बी नहीं है, डी नहीं है, तो आंसर क्या होगा, सी होगा। आंसर क्या होगा, सी होगा। लेकिन मैं आपको दिखा भी देता हूं, आप जाइए, आप देखिए ऑप्शन नंबर सी का जो ग्राफ है वह है पैरेलल टू एक्स एक्सिस मैंने यहां खींचा, एक पॉइंट पे काटा। पैरेलल टू एक्स एक्सिस मैंने यहां खींचा, एक पॉइंट पे काटा। पैरेलल टू एक्स एक्सिस मैंने यहां जाके खींचा, एक पॉइंट पे काटा। तो देख रहे हैं क्या, मैं कहीं भी पैरेलल टू एक्सिस खींच रहा हूं, दिए गए कर्व कहां काट रही, बस एक ही और एक ही पॉइंट पे काट रही है। तो line parallel to x axis cuts the curve exactly one point, cuts the curve exactly one point, तो माने ये मैप क्या होगा, वन वन होगा। इसीलिए इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वह ऑप्शन नंबर सी होगा। ये था ग्राफिकल मेथड का पूरा का पूरा क्या थीम है उसका, कैसे उसको किया जाता है, ग्राफिकल मेथड से क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाएगा, ये पूरी उसकी कहानी है। क्लियर है। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कैलकुलस मेथड क्या होता है। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बताएंगे कैलकुलस मेथड से कैसे मैप को वन वन किया जाता है। लेकिन ग्राफिकल मेथड के लिए इस बात को ध्यान रखिएगा कि आपको कर्व का ग्राफ हो, पता होना चाहिए, और आपको कर्व का ग्राफ नहीं पता है तो आप इस मेथड को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।